सुप्रभात बच्चों, आप पढ़ रहे हैं गोस्वामी तुलसीदास जी को और उनकी एक रचना कवितावली से जो संकलित तीन छंद थे वो आपने देख लिए हैं। तो उन तीन छंदों में आपने पहले दो कवित पढ़े हैं, उसके बाद में एक सवैया पढ़ा है और उनकी जो भाषा थी वो मैंने आपको बताया था ब्रजभाषा में थे। अब तुलसीदास की जो दूसरी रचना है और विश्व प्रसिद्ध कृति है, क्लासिक्स में आती है वांग्मय के, केवल भारत के ही नहीं बल्कि विश्व के जो क्लासिकल बुक्स हैं उनमें रामचरितमानस है। और यह रामचरितमानस की जो है विश्वव्यापी मांग है, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो पुस्तकें पढ़ी जाती है उनमें रामचरितमानस भी एक पुस्तक मानी जाती है। तो रामचरितमानस का महत्व क्या है ये आप सर्च करके पढ़ सकते हैं। अब हम आते हैं जो हमारे पाठ्यक्रम में संकलित है, वो अंश है लक्ष्मण मूर्छा और राम का विलाप। तो ये जो अंश है ये रामचरितमानस के लंका कांड से है, ठीक है। तो आपको पता ही है कि रामायण में आपने पढ़ लिया है, सुन लिया है कि जो रावण का पुत्र था मेघनाद, उसके द्वारा शक्ति चलाए जाने पर लक्ष्मण जो थे वो मूर्छित हो गए थे। और लक्ष्मण जब मूर्छित हुए तो उनके सही होने की, ठीक होने की उम्मीद किसी को भी राम या राम के जो पक्ष वाले योद्धा थे, वानर सेना थी, किसी को भी उनके बचने की उम्मीद नहीं थी, क्योंकि शक्ति ही ऐसी चलाई गई थी उनके ऊपर कि जिसका कोई तोड़ नहीं था उस समय उनके पास में। तो लक्ष्मण जैसे मूर्छित हो जाते हैं तो राम विलाप करना शुरू कर देते हैं। राम को विलाप करता हुआ देख करके जो पूरा वानर समूह है वो भी चिंतित हो जाता है। तो अब राम को किसी तरह की उम्मीद शेष नहीं रहती, उनको नहीं लगता कि उनके भाई की जान बच सकती है। तभी आपको मालूम होगा कि विभीषण जो थे उस समय राम के साथ मिल चुके थे, लंका के राजा रावण के भाई थे और उन्होंने रावण ने उनको घर से निकाल दिया था, तो वो राम की शरण में आ गए थे और राम के साथ ही मिल गए थे। तब वो राम को सुझाव देते हैं कि अगर लंका से सुषेण वैद्य को बुलाया जाए, एक डॉक्टर हैं वहाँ के जाने माने, और यदि उनको बुलाया जाए तो वो कोई ना कोई उपचार इसका लक्ष्मण का कर देंगे। तो ये जो जिम्मेदारी थी, बड़ी जिम्मेदारी थी, ये हनुमान जी को दी गई कि वो वहाँ से लंका से सुषेण वैद्य को लेके आए। हनुमान जी ने इस काम को अंजाम दिया। सुषेण वैद्य जी आए और उन्होंने देखा और अपना जो चिकित्सक का धर्म होता है वो धर्म निभाया।
वो मना कर सकते थे कि मैं तो रावण का हूँ, मैं क्यों तुम्हारा ये, लेकिन ये एक नीति थी कि अगर डॉक्टर है तो डॉक्टर का जो धर्म होता है उसका निभाना होता है, चाहे भले ही वो शत्रु के लिए निभाना हो, और आज भी ये परंपरा बरकरार है। तो सुषेण वैद्य ने कह दिया कि भाई नब्ज देखने के बाद में, उसकी हालत देखने के बाद में, क्योंकि पहले जो हकीम होते थे वो केवल हाथ की नब्ज देख के सारे रोगों को पता लगा लेते थे, तो उन्होंने कहा कि ये तो बचना मुश्किल है। तो राम की चिंता और बढ़ गई। तब उन्होंने कहा कि इसलिए मुश्किल है क्योंकि इसको बचाने वाली जो दवा है वो यहाँ से बहुत दूरी पर है, और उस दवाई को अगर रात रात में लेके कोई आ सकता है तो सूर्य निकलने से पहले अगर वो औषधि मिल जाए लक्ष्मण को तो लक्ष्मण के प्राण बचाए जा सकते हैं। लेकिन ये एक असाध्य कार्य है, इस कार्य को कोई कर नहीं सकता क्योंकि वो जो दवाई है यहाँ से बहुत दूरी पर है और रात्रि बीतने में जो समय है उस समय अवधि में उस दवाई का आना बड़ा मुश्किल है, इसलिए प्राण नहीं बच सकते। तो एक बार फिर आशा लगाई गई कि इस काम को हनुमान जी कर सकते हैं। तो हनुमान जी को दायित्व तो दिया गया कि आप वो दवाई लेकर आएँ, वो औषधि लेकर आएँ, जिसका नाम संजीवनी बूटी है और जो उसका बता दिया कि उस जगह वो मिलेगी। तो हनुमान जी ने फिर एक बार इस असाध्य कार्य को साध्य करने का प्रयत्न किया और वो वहाँ से उड़कर चले गए। उस जगह पहुँच गए जहाँ की लोकेशन उनको दी गई थी कि वहाँ से वो दवाई मिलेगी। वहाँ से वो उस औषधि को पहचान नहीं पाए तो उन्होंने क्या किया था बच्चों, आपको पता है कि उन्होंने पूरा पहाड़ ही उठा लिया था जिस पर वो उस तरह की औषधियाँ थी, और उनको लेकर के वो उसी मार्ग से वापस आ रहे थे। तो जिस समय वापस आ रहे थे उस समय उनका जो वायु मार्ग था वो वायु मार्ग उस समय अयोध्या के ऊपर से जाने का रास्ता था। तो उस रास्ते से वो उनकी वापसी हो रही थी <clears throat> क्योंकि रात्रि का समय था और अयोध्या के राजा उस समय कौन थे? राजा भरत थे, जो केवल रामचंद्र जी की जो खड़ाऊं थी उनको राजगद्दी पर रख करके और राजकाज वो चलाते थे। तो उस समय भरत की नज़र जो पड़ती है हनुमान जी के ऊपर पड़ जाती है। अब उनको क्या पता कि घटना क्या घटित हुई, क्या हुआ। उनको तो ये लगता है कि शायद कोई राक्षस है जो कोई बहुत बड़ी चीज़ उठा के जा रहा है और ये ऐसा ना हो कि मेरे जो अयोध्या है इस पर कोई आक्रमण कर दे, इस भारी भरकम चीज़ को अयोध्या के ऊपर ना फेंक दे। तो उनको ये संदेह हो जाता है कि शायद ये अहित कर सकता है। उनको क्या पता था कि ये हनुमान है। तो भरत ने क्या कर दिया उस समय, हनुमान जी के ऊपर एक तीर चला दिया। अब हनुमान जी को जैसे ही वो तीर लगा तो हनुमान जी नीचे भूमि पर आकर गिर पड़े।
थोड़ी देर बाद हनुमान जी को चेतना आती है, बेहोशी उनकी टूटती है और वो देखते हैं कि ये कहाँ हूँ मैं। उनको बताया जाता है कि आप यहाँ हैं अयोध्या में और कौन है, आप अपना परिचय दीजिए और ये क्या लेके जा रहे हो आप। तो उन्होंने वो सारी जो घटना थी वो उनको सुना दी और बता दिया कि मैं राम का सेवक हनुमान हूँ और ये जो है पर्वत मैं औषधि लेने के लिए आया था, औषधि मुझे पहचानने में मुश्किल हो गई, इसलिए मैं पूरा का पूरा पहाड़ ही लेके जा रहा हूँ। तो बच्चों ऐसी घटना थी कि उनको भरत को लगा कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी। उनको अपने इस कृत्य पर, अपने इस कारनामे पर बड़ा खेद होता है और उनको जैसे ही पता चलता है कि लक्ष्मण मूर्छित हो गए हैं तो बहुत ज़्यादा वो दुखी हो जाते हैं। साथ ही साथ हनुमान जी ने उनको ये भी बता दिया कि ये औषधि अगर रात्रि भर में यानी सूर्य निकलने से पहले उन वहाँ तक नहीं पहुँची तो लक्ष्मण का बचना मुश्किल होगा। तो उस समय सजेस्ट करते हैं भरत भी हनुमान जी को कि कोई बात नहीं है, मेरे पास में ऐसी शक्तियाँ हैं, मेरे पास बाण हैं जो कि वो आपको तुरंत उस जगह तक पहुंचा देंगे, जो आपका यहाँ पे समय वेस्ट हुआ है उस समय की भरपाई भी हो जाएगी और आप समय रहते वहाँ पे चले जाएंगे। तो हनुमान जी क्योंकि उनको अपनी सामर्थ्य का पता था, वो कहने लगे कि नहीं नहीं, इसकी आवश्यकता नहीं है, ये काम मैं स्वयं कर सकता हूँ, मैं खुद ही चला जाऊँगा, मुझे किसी शक्ति की आवश्यकता नहीं है। तो हनुमान जी को कुछ समय के लिए भरत जी अपने राजमहल में भी लेके आ जाते हैं, दिखाते हैं कि देखो ये राम की चरण खड़ाऊ हैं, इनको मैं राजगद्दी पर रखता हूँ, खुद नीचे बैठता हूँ और अयोध्या का राजकाज मैं चलाता हूँ। तो यहाँ हनुमान जी को भी जो अपने ऊपर एक घमंड था कि राम का मेरे से बड़ा सेवक नहीं हो सकता, तो उनका ये घमंड थोड़ा सा टूट गया हनुमान जी का कि नहीं, मेरे से भी बड़ा कोई भक्त है जो हनुमान रामचंद्र जी का बहुत बड़ा सेवक है। तो अब तक तो हनुमान जी को यही था कि मैं ही हूँ, लेकिन अब उनको लगा कि नहीं भाई, मेरे से भी ज़्यादा उनका भक्त है कोई। तो भरत को वो राम जी का अपने से श्रेष्ठ भक्त मानते हैं। तो अब ये हनुमान जी ने देख लिया, वहाँ का वातावरण देख लिया, माहौल देख लिया और भरत के मन में राम के प्रति जो स्नेह था उसको भी देख लिया था। तो अब हनुमान जी की वापसी होती है। हनुमान जी ये दोहा बोलते हैं। दोहा है सबसे पहले, तव प्रताप उर राखी प्रभु जेहु नाथ तुरंत। हनुमान जी कह रहे हैं किसको? भरत को कह रहे हैं कि तुम्हारे प्रताप, तुम्हारे यश को, तब तुम्हारे प्रताप यश को उर हृदय में राखी रख कर प्रभु, हे प्रभु भरत। अब तक कौन थे? प्रभु राम थे, लेकिन उनका भाई था, इसलिए कहा कि हे प्रभु जय हूँ नाथ तुरंत, हे स्वामी मैं तुरंत जाना चाहता हूँ। तुम्हारे यश, तुम्हारी कीर्ति, तुम्हारे पराक्रम को मैं हृदय से सम्मान देता हुआ अब तुरंत जाना चाहता हूँ, कृपया मुझे आज्ञा दीजिए जाने के लिए। अस कही, ऐसा कहकर आयसु पाई आज्ञा पाकर पद बंदी उनकी चरण वंदना करके, किसकी? भरत की, चले वो हनुमंत, हनुमान वहां से चल देते हैं। तो बच्चों ये दोहा आपको समझ में आ गया होगा, पूरी अवधि भाषा में है रामचरितमानस। तो इस दोहे का आपने अर्थ समझ लिया। हनुमान जी किससे कह रहे हैं? भरत से कह रहे हैं कि तुम्हारे यश, तुम्हारी कीर्ति, तुम्हारे पराक्रम को उर राखी हृदय में रखकर प्रभु, हे प्रभु, हे नाथ, हे स्वामी, जय हूँ नाथ तुरंत, मैं तुरंत जाना चाहता हूँ क्योंकि मेरा जाना बहुत लाजमी है, ज़रूरी है। अस कही, ऐसा कहकर आयस उपाई आज्ञा पाकर पदबंदी और उनके पैरों की वंदना करके चले हनुमंत, हनुमान वहां से चल देते हैं, चल दिए। अब रास्ते में भरत बाहुबल सील गुण प्रभुपद प्रीत अपार, भरत के बाहुबल, भरत की शीलता यानी सज्जनता, उनके गुण और प्रभु राम के चरणों के प्रति उनकी अपार प्रीति से इतने भाव विभोर हो गए हनुमान जी कि मन महु जात सराहत, मन ही मन में सराहना करते हुए जाते हैं। पुनि पुनि बार बार पवन कुमार हनुमान जी बार बार भरत के यश, बल, पराक्रम और प्रभु राम के चरणों के प्रति उनकी अपार प्रीति को मन ही मन में सराहना करते हुए वहां से चले जाते हैं। तो बच्चों इस वीडियो में इतना ही। शेष जो चौपाइयाँ आएंगी वो आपको अगली वीडियो के माध्यम से भेजी जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।